ये क्वेश्चन है थ्री टी प्लस टू की पावर माइनस टू। माइनस टू को वैसे हम अगर मतलब बट्टे के नीचे लिख दें, वन के नीचे three t three t plus two की पावर टू, फिर हम जब इक्वेशन टू में से इक्वेशन वन को माइनस करें तो दोनों का एलसीएम लेना पड़ेगा, फिर उनको मल्टीप्लाई, मतलब उस तरह करने से फिर ये क्वेश्चन मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए मैंने उसको ऐसे ही सोल्व करके फिर बाइनोमियल थ्योरम के ज़रिए, अगर दोनों मेथड से जब करेंगे तो आंसर तो वैसे भी सेम आएगा, दोनों मेथड ठीक हैं, जो आपको बेहतर लगे। वो एलसीएम लेने वाला थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो मैंने बाइनोमियल थ्योरम के ज़रिए कर लिया। ये क्वेश्चन है तो मैंने लेट किया है कि ये y के इक्वल है, क्योंकि हम फर्स्ट प्रिंसिपल के ज़रिए कर रहे हैं, तो फर्स्ट प्रिंसिपल जिस तरह हम बाई डेफिनेशन में फोर स्टेप को फॉलो करते हुए करते थे, तो फर्स्ट प्रिंसिपल में भी ऐसे ही। आ, ये एक कोई क्वेश्चन वन का नाम दिया और इक्वेशन टू का, इसमें चेंज किया y प्लस डेल वाई और टी की जगह पर टी प्लस डेल टी, क्योंकि ये विद रिस्पेक्ट टू टी है तो डेल टी और टी इस तरह। इक्वेशन टू में से इक्वेशन वन को माइनस किया, y plus del y minus y, और इक्वेशन टू क्या है, three t plus two, three t three del t, ये थ्री इसके साथ भी मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इक्वेशन टू वाला ये है और इक्वेशन वन वाला ये है। अब दोनों ये प्लस का और माइनस का वाई तो कैंसिल हो गए। अब इन दोनों में से हम कुछ कॉमन ले सकते हैं, ये वाला कॉमन ले सकते हैं, इसकी पावर भी माइनस टू और इसकी भी, तो इसकी जगह पे हम यहाँ पे वन लिखेंगे और इसके साथ डिवाइड करवा देंगे, जिसके साथ वो वैल्यू नहीं होती उसके साथ हम डिवाइड करवा देते हैं। थ्री डेल टी के साथ हमने डिवाइड किया है three t plus two, one plus three del t over three t plus two minus का टू और माइनस का वन है ये। By using binomial theorem one plus x की power n is equal to one plus n x n into n minus one over two का factorial x square plus up to so on. ये वाला फार्मूला अप्लाई करने के लिए हमें पता होना चाहिए कि हम ये जो क्वेश्चन है इसमें से हम एन किसे कहते हैं, एक्स किसे कहते हैं। एन ये है, ये जो पावर में लिखा हुआ है ये एन है और ये एक्स, ये सारा एक्स है, डेल एक्स के साथ जो लिखा हुआ है, डेल एक्स के साथ जो डिवाइड भी हो रहा है, ये इस सारे को हम कहते हैं एक्स है ये। तो जो हम कॉमन लेते हैं वो एज इट इज़ रहता है, उसे उसे नहीं छेड़ना। और ये फार्मूला सारा अप्लाई करते हैं बाकी अंदर ब्रैकेट के। वन फार्मूले वाला आ गया और एन क्या है माइनस टू, माइनस टू साथ लिखा और, और क्या है थ्री डेल एक्स, ये three del t, three del t over three t plus two ये वैसे लिखा, plus n into n minus one है तो माइनस टू माइनस ये, ये मतलब एन जो है इसे अप्लाई कर दिया, माइनस टू इंटू माइनस Two minus one over two का फैक्टोरियल एक्स स्क्वायर क्या है? एक्स क्या था? Three del t over three plus three t plus two का square plus up to so on minus ये जो माइनस कॉमन लेते हुए हमने लिया था माइनस मतलब प्लस इन्फिनिटी से प्लस के बाद इन्फिनिटी की तरफ़ जा रहा है माइनस वन तक पॉजिटिव इन्फिनिटी की तरफ़। तो माइनस वाई और प्लस माइनस का वन और प्लस का वन ये कैंसिल हो जाएँगे आपस में। और हम इन, इसके बाद ये इतनी क्वेश्चन बचेगी, ये ये वाला, इसका रोला ख़त्म। इस, इन दोनों में कुछ कॉमन है, ये कॉमन है three del t over three t plus two इसमें स्क्वायर है और इसमें एक है तो हम एक कॉमन ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कॉमन लिया three del t over three t plus two और स्टेप नंबर थ्री क्या होता है? तो यहाँ पे अब माइनस टू अकेला रह गया। तो स्टेप नंबर थ्री होता है कि डेल टी को मतलब स्टेप नंबर थ्री में हम अगर विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं तो एक्स और विद रिस्पेक्ट टू टी कर रहे हैं तो यहाँ पे टी आएगा। विद रिस्पेक्ट टू टी करें तो with T del T को बोथ साइड पे डिवाइड करवाना है और del t approaches to zero यहाँ पे टी लिखना था। अप्रोचेस टू ज़ीरो जहाँ मतलब डेल टी होगा वहाँ पे हम ज़ीरो लिखेंगे। ये जब डिवाइड करवाया तो ये बाकी सारा रहेगा, सिर्फ़ डेल टी डेल टी के साथ कैंसिल हो जाएगा। ये जो कॉमन लिया था, इसके साथ ये थ्री भी आ रहा है और three by three t plus two minus का टू, थ्री और माइनस का टू जब मल्टीप्लाई हुए तो माइनस का सिक्स और माइनस जब, क्योंकि ये जब ऊपर जाएगा थ्री टी प्लस का टू तो इसकी पावर भी माइनस वन हो जाएगी। और इसके साथ जब माइनस वन के साथ जब ऐड करेंगे मतलब माइनस वन में कुछ ऐड किया माइनस वन तो माइनस का थ्री हो गया। माइनस के थ्री, इसकी पावर माइनस थ्री है तो नीचे जब लाएँगे तो minus six over three t plus two की पावर थ्री, इस तरह हमने ये ले लिया। ये इसका आंसर है। Thank you.